अजय आलोक जी, मेरा पहला प्रश्न आपसे है और वो प्रश्न ये है कि विपक्ष अगर खामियाँ अग्निवीर स्कीम की बता रहा है कि ये गलत है उसमें या ये गलत है, तो आप कैसे कह रहे हैं कि वो झूठ बोल रहे हैं, भ्रम फैला रहे हैं? कौन सा भ्रम फैला रहा है विपक्ष?
देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे भारतीय सेना की चर्चा करने आए हैं और आज कारगिल वीर दिवस है, जो आपने अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट में कहा कि सबको को हम लोग को श्रद्धांजलि देनी चाहिए। तो नहीं भूलना चाहिए कि हम उस भारतीय सेना की बात कर रहे हैं जिसका एक ही मोटो है, न मृत्यु से भय न जीवन से प्रीत, वीरता या वीर गति, यही है भारतीय सेना का प्रतीक। उस भारतीय सेना पे अग्निवीर योजना ये कोई आज हम लेके आए? पहले तो ये बोलते रहे कि मोदी जी के पिटारे से निकला, डिफेंस मिनिस्ट्री को पता नहीं था, मोदी जी लेके आ गए। यहां पे तो हमारे दो दो डिफेंस एक्सपर्ट हैं। 1977 जनरल रैना, सबसे पहले उन्होंने ये कमेंट लिखा था कि भारतीय सेना में मूल सुधारों की आवश्यकता है, लेकिन यहां पे समस्या संख्या नहीं, यहां पे संख्या, यहां पे समस्या आयु है। 77 से यह बात चल रही थी कि करना चाहिए। 1989 में भारतीय सेना में सहमति बन चुकी थी कि नहीं, हमें एवरेज उम्र सेना की घटानी है, लेकिन लटकाना, अटकाना, भटकाना चलते रहा, चलते रहा, चलते रहा। कारगिल युद्ध हुआ, कारगिल युद्ध समीक्षा की गई, उसकी बाकायदा कोर टीम बनाई गई। कारगिल युद्ध समीक्षा में कहा गया कि नहीं, सीडीएस का ही पद करना चाहिए, हमें अपनी आर्मी को जवान रखना है, हमें एवरेज उम्र घटानी है। इन तमाम झंझवातों को झेलते झेलते आज अब अग्निवीर स्कीम आई है जो कि आर्मी ने लाई है। एक सौ अंठावन ऑर्गेनाइजेशन से कंसल्ट किया गया, देश भर के कम से कम 35 देश के सेनाओं पर अध्ययन किया गया और उसके बाद ये स्कीम लाई गई है। आप बिना स्कीम को जाने आप जनता में भ्रम फैलाना शुरू कर दिए, पेंशन नहीं मिलेगा, चार साल करके बेरोजगार हो जाएगा। अरे क्यों बेरोजगार हो जाएगा भाई, क्यों बेरोजगार हो जाएगा? आप चार साल करके अगर आर्मी में से निकलते हैं, आज तमाम राज्य की स्टेट गवर्नमेंट, जितनी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, चाहे भारतीय जनता पार्टी की हो चाहे केंद्र सरकार की हो, सब लोग पैरामिलिट्री सर्विसेज में, आम अदर पुलिस सर्विसेज में, फायर सर्विसेज में, एग्जाम्पलरी सर्विसेज में हर कोई आरक्षण इनका अनाउंस कर चुका है। इनको एज रिलैक्सेशन दी जा रही है, इनका कॉम्पनसेशन देखा जा रहा है।
ये विपक्ष का कहना ये चुनाव का साइड इफेक्ट है।
हमारे चुनाव,
240 सीट मिली, आपको समझ में आया कि कई लोग अग्निवीर स्कीम को लेकर कई लोगों में गुस्सा है, तब आपने अब उसके बाद ही सारा अनाउंसमेंट किया ना।
देखिए अंजना जी, अगर दुनिया में हर चीज को चुनाव से अगर आप जोड़ दीजिएगा, और चुनाव में हमें कम सीट नहीं मिली, हम सबसे बड़े दल हैं, और जो हमको कहते हैं कि हमको कम सीट मिली, उनसे ढाई गुना ज्यादा है।
हाँ ठीक है, जो पेंशन वाली बात आपने की थी जल्दी से सुना देते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आज कहा, विपक्ष बार बार ये कह रहा है कि <clears throat> pension नहीं देना चाहते, पेंशन बचाना चाहते हैं, इसलिए ये अग्निवीर स्कीम लाए हैं। सुनिए, फिर मैं आ रही हूं अनुमा जी।
प्राइवेट सेक्टर और पैरामिलिट्री फोर्सेज में भी अग्निवीरों को प्राथमिकता देने की घोषणाएं की है। मैं तो हैरान हूं, कुछ लोगों की समझ को क्या हुआ है, उनकी सोच को क्या हो चुका है, ऐसा भ्रम फैला रहे हैं कि सरकार पेंशन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है। आज मोदी के शासनकाल में जो भर्ती होगा, क्या आज ही उसको पेंशन देना है क्या? उसको पेंशन देने की नौबत 30 साल के बाद आएगी, और तब तो मोदी 105 साल का हुआ होगा, और तब न भी मोदी की सरकार होगी। क्या मोदी जब 105 साल का होगा, 30 साल के बाद जो पेंशन बचेगा, उसके लिए मोदी ऐसा राजनीतिक है जो आज गाली खाएगा? क्या तर्क दे रहे हैं? लेकिन साथियों, मेरे लिए दल नहीं, देश सर्वोपरि है।
अनुमा जी, ये सीधा जवाब एक तो ये पेंशन वाले मुद्दे का, उन्होंने कहा कि पेंशन ही बचाना होगा तो वो जो आज ज्वाइन कर रहा है वो तो कब रिटायर होगा, तब तक मेरी उम्र 105 साल होगी। युवा आर्मी को लेकर, क्योंकि अमेरिका हो, यूके हो, फ्रांस हो, इसराइल हो, एवरेज एज 26 से 27, हमारा 32। अब वो कह रहे हैं अग्निवीर स्कीम के बाद एक एवरेज एज हमारी फौज की आने वाले दिनों में घटकर 26 हो जाएगी। अभी पॉलिटिक्स तो है नहीं, यहाँ पर 50, 55, 60 को भी युवा नेता कहा जाता है, तो यहाँ पर तो हम सरहद पे उन्हें भेजते हैं लड़ने के लिए। ऐसे में एवरेज एज कम होना एक रिक्वायरमेंट है, लग्जरी नहीं है।
सबसे पहले तो मैं कारगिल के शहीदों को श्रद्धांजलि देती हूं और कभी माफ नहीं कर पाऊंगी बीजेपी की सरकारों को जिन्होंने कारगिल के समय भी इंटेलिजेंस फेलियर होने दिया और पुलवामा में भी इंटेलिजेंस फेलियर हुआ और उसका श्वेत पत्र अभी तक नहीं आया। दूसरी चीज ये कि हमारे यहां कहते हैं वंस अ फौजी ऑलवेज अ फौजी, तो अगर मैं कांग्रेस की प्रवक्ता भी हूं लेकिन मुद्दा चूंकि फौज का है तो मेरे 24 साल की जो सर्विस है, कमीशन सर्विस, मैं उसके आधार पर बात करती हूं। आज जो अग्निपथ स्कीम आई है, जैसे हमारी एंट्री हुई थी जब उन्नीस सौ बयानवे इक्यानवे में, उस समय एक पायलट प्रोजेक्ट आया था, महिला अधिकारी 5 साल के लिए लिए जाएंगी, अगर सफल होती है तो फिर एक्सटेंशन दिया जाएगा और उसके बाद उनसे परमानेंट कमीशन के लिए पूछा जाएगा। वो पायलट प्रोजेक्ट हुआ क्या? हमारी सेना में हर बार एक पायलट प्रोजेक्ट के बगैर कोई स्कीम लॉन्च नहीं की जाती। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, मैंने अपने पूरे 24 साल के करियर में मुश्किल से एक आध आत्महत्या देखी है। आज 9 अग्निवीर आत्महत्या कर चुके हैं।
एक ने चोरी की है, आपको पता है, सभी ने देखा है कि एक कार चोरी की है। क्या कमी है उसे? पहले जो 35 लाख युवा हमारी सेनाओं में अप्लाई करते थे, आज 10 लाख से भी कम हो गए हैं। बहुत से ऐसे अग्निवीर हैं जो वहां संस्थाओं से ही निकल के जा रहे हैं। ये सब क्या है? और जितने भी लोग इसका समर्थन भी कर रहे हैं हमारे फौज के, मुश्किल से 10 परसेंट है, वो भी कहते हैं पैबंद लगा दीजिए, अगर आप ऐसा कर देंगे तो अच्छा हो जाएगा, वैसा कर देंगे तो अच्छा होगा। आज प्रधानमंत्री जी ने इतने झूठ बोले, 24 साल की सर्विस के बाद आज मुझे ओआरओपी का अधिकार नहीं है। कोई एक उन्होंने फ्लूक डेट पर एक बोल दिया कि आज जुलाई 2024 14 के बाद सब किसी को आरओपी नहीं मिलेगा, तो नहीं ना मिला है। कितने झूठ बोलेंगे देश से। और दुखद बात यह है कि सेना के जनरल्स को जबरदस्ती, क्योंकि जनरल मनोज नरवाणे ने बहुत साफ कहा कि अग्निपथ जैसी स्कीम की तो हमने कल्पना भी नहीं की थी, हम तो टूर ऑफ ड्यूटी कर रहे थे। ये जो कहानी सुना रहे हैं कि सेना की उम्र की बात है, यही प्रवक्ता बहुत दिनों पहले तक डिफेंस पेंशन की बात कर रहे थे। इन्होंने बार बार अपने वक्तव्य बदले हैं। और चूंकि मैं सेनाओं से आती हूं, अभी मेरी एक एयर मार्शल साहब से बात हुई जो कि सिटिंग एयर मार्शल है, उन्होंने कहा हमें समझ ही नहीं आ रहा है हम इनका क्या करें। तो एक तरफ सेना में ढाई लाख सैनिकों की कमी हो गई है, हम टू फ्रंट वॉर लड़ रहे हैं, हमें लद्दाख में भी उसी क्लाइमेट में, कोल्ड क्लाइमेट में उनको रखना है, उतना ही कश्मीर में भी रखना है। बार बार इंटेलिजेंस फेलियर हो रहे हैं। सेनाओं का केवल राजनीतिक इस्तेमाल करने वाले प्रधानमंत्री ये जान लें कि सेना तो शूरवीर है, लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री कायर हैं, क्योंकि चीन के हमारी सरहदों में घुस आने के बाद भी वो कहते हैं ना कोई घुसा है ना कोई घुस आया है। तो ये शर्मनाक बातें हैं। और अग्निपथ स्कीम बिल्कुल पॉलिटिकल स्कीम है, ये बिल्कुल सेनाओं की स्कीम नहीं है।
छोटा सा जवाब दे दीजिए, फिर मैं आप दोनों के पास आऊं।
राजनीतिक प्रतिद्वंदता अपनी जगह होती है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री को कायर कहने वाला देशभक्त तो नहीं हो सकता है। इसलिए ये भाषा पे संयम और मर्यादा होना बहुत जरूरी है।
मैं बिल्कुल उस पर आपसे आपत्ति करती हूं कि अगर प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोल रहे, प्रधानमंत्री का ये एक बात बता दें कि उन्होंने चीन के राष्ट्रपति से बात की हो।
और यहाँ पे मैं, यहाँ पे आपको ही रोकना चाहिए कि प्रधानमंत्री को, एक मिनट, कायर बीच में नहीं बोल रहा था मैं, मैं बीच में नहीं बोल रहा
बीच में मत बोलिए,
नहीं,
था, अनु,
आपके बीच में किसी ने नहीं बोला।
चीन के राष्ट्रपति से अगर
अनुपमा जी बीच में
आप ये शाउटिंग
प्रधानमंत्री ने बात की हो,
नहीं बोल रहा था मैं, शाउटिंग मैच मत कीजिए।
मैच नहीं, शाउटिंग मैच नहीं, प्लीज मैम।
मैं नहीं करूंगी, लेकिन चीन के प्रधानमंत्री से बात की है क्या उन्होंने राष्ट्रपति?
कौन प्रधानमंत्री कायर होता है? कौन प्रधानमंत्री कायर होता है? जब युद्ध हो जाए और अपनी एयरफोर्स को अटैक करने से रोक दे, वो प्रधानमंत्री कायर होता है। चीनी फौज को जो खाना खिलाए उन्नीस सौ बावन में, वो प्रधानमंत्री कायर होता है। या पाकिस्तान में घुस के मारे, वो प्रधानमंत्री कायर होता है। कौन होता है कायर? जरा कायर की डेफिनेशन बताएं तो। ये जवाहरलाल नेहरू ओपन फैक्ट है, दोनों जनरल यहां पे खड़े हैं, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो। उन्नीस सौ बावन में तिब्बत पे जब चाइना ने अटैक किया था, हम हिंदुस्तान, हिंदुस्तानी लोग, हमारे हिंदुस्तान की चावल जाती थी चीना सेना को खिलाने के लिए। ये कायरता की बात कर रही है? अब प्रधानमंत्री मोदी को कायर बोल रही है। ये इंटेलिजेंस फेलियर हो गया, काहे नहीं पाकिस्तान अब घुसता है? पहले तो हमेशा घुस के क्यों नहीं यहां बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है? इंटेलिजेंस फेलियर हो गया। बैठा के आपने खिलाया है। डोकलाम हो रहा था, राहुल गांधी चीनी के साथ बैठ के डिनर खा रहे थे, बड़ी वीरता थी। बारे भाई वीरता, एक से एक वीरता देखी हमने कांग्रेस पार्टी की तो। और ये बोलना आज की तारीख में प्रधानमंत्री कायर हैं, तो आपके कहने से कायर हैं।
कायर हैं, आपकी औकात क्या है भाई बोलने की? पंद्रह साल हो गए, ग्यारह साल हो गए, निन्यानवे पे टिके हो, सौ तक पार नहीं किए, कायर बोल रहे हैं।
ओ, देश के फौजी की औकात नहीं है, बहुत बढ़िया।
अनुमा जी,
मैं पहली चीज तो ये कहना चाहती हूं कि उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध हारे थे हम, हमारे रडार्स की क्षमता केवल 16 किलोमीटर थी,
क्यों नहीं एयरफोर्स को अलाउ किया अटैक करने को?
बीस मिनट।
हमारे पास उतने एयरक्राफ्ट नहीं थे, लेकिन हम लड़के हारे थे।
बड़ी वीरता थी।
हमने इस तरह से, वो प्रधानमंत्री कायर होता है जो अंदर घुसे हुए चीन को कहता है ना कोई घुसा है ना घुस आया है। वो प्रधानमंत्री कायर होता है जो अग्निपथ जैसी स्कीम लाकर सेनाओं को अंदर में, क्योंकि हमारे यहाँ बड़ी सिस्टम होता है। आपको याद दिलाऊं कि जब हमारा उन छब्बीस ग्यारह हुआ था, सुनिए,
आप तो एयरफोर्स में मैडम, एयरफोर्स को क्यों नहीं बोला था अटैक करने चीन को?
अजय जी
छब्बीस ग्यारह हुआ था तो अपने ही बडी को बचाने के लिए हमारे मेजर साहब शहीद हुए थे।
उस पर जवाब नहीं दे रही आप।
इसी तरह से विक्रम बत्रा जी जो थे वो भी शहीद हुए थे अपने बडी को बचाने के लिए। आपने उस बडी सिस्टम में दो भाग कर दिए, आपने उस बडी सिस्टम को अलग अलग कर दिया, दो सेनाओं में सेना को दो भाग में बांट दिया। वो प्रधानमंत्री जरूर कायर होता है जो पुलवामा का हमला होने के बाद भी श्वेत पत्र नहीं लेकर आ रहा था।
ठीक है। जनरल सिवाच, जनरल सिवाच, आप दोनों कहाँ खड़े हैं भाई?
हाँ देखो
अब आर्मी वाले हैं, मुझे नहीं पता आप लोगों पर क्या आरोप लगेगा कि आप इसकी तरफ बोल रहे हैं उसकी तरफ, लेकिन देश के लिए।
मैं बताऊँ एक मिनट अंजना जी, ऐसे है जब हम कहते हैं ना कोई चीज कि भाई ये गलत है, और अगर लगता है कांग्रेस को कि हाँ हाँ गलत है गलत है, तो लोग कह देते हैं हम कांग्रेस का पक्ष ले रहे हैं।
हाँ। हाँ।
और जब लगता है हम ऐसी बात कर रहे हैं जो कि उसमें है, तो लोग कहते हैं हम बीजेपी का पक्ष ले रहे हैं। तो हमें तो ये झेलना पड़ेगा और हम झेल रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं, हमारे अपने विचार हैं।
हाँ। जनरल सिवाच, जनरल सिवाच,
बिल्कुल, देखो अंजना, इसमें कोई शक नहीं, जो ये स्कीम आई थी ये एक बड़े अच्छे पर्पज के लिए आई थी। ये सच्चाई है। सुब्रमण्यम कमेटी कारगिल वार के बाद उसने दो स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन दी थी कि भाई एवरेज एज जो है जवानों की बत्तीस साल से घट के पच्चीस छब्बीस होनी चाहिए। उसकी वजह थी क्योंकि जब लद्दाख के अंदर चोटियों पे हमला किया गया तो फिर पाया गया कि यंग प्रोफाइल जो सोल्जर हैं वो ज्यादा चढ़ सकते हैं, बहुत मुश्किल था। एक ये था, एक कहीं ना कहीं ये था कि कहीं ना कहीं जो कैपिटल फंड है आपका डिफेंस का, उसके अंदर पैसा नहीं बचता, ज्यादातर रेवेन्यू में चला जाता है, पे पेंशन में, उसको भी एक प्रकार से करेक्शन मोड दिया जाए। अब बात आती है अग्निपथ स्कीम की। देखो अग्निपथ स्कीम में मैं अभी भी सोचता हूं कि तीन चार रिकमेंडेशन, अब जो चीज आ गई आप उसको सुधार तो सकते हैं, और सुधारने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत बार बोल दिया कि करेंगे। कैसे मैं बताता हूं, जो पच्चीस परसेंट आप कह रहे हो रिटर्न, वो पचास परसेंट, और गवर्नमेंट ने काफी हद तक इसके ऊपर एक प्रकार इशारे किए हैं कि वो तैयार है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई इसको जो आप जब जाएंगे चार साल के बाद, एक तो चार साल कम है, इसको सात साल करो, क्योंकि चार साल में एक दो साल तो उसके ट्रेनिंग में लग जाते हैं, अगर उसका बेस्ट यूज करना है तो सात साल ठीक है। दूसरा जो तीसरा पॉइंट आ रहा है कि भाई उनको जब ऑब्जर्व करो सीएपीएफ पुलिस वगैरह में, ये ट्रेन है, मोटिवेटेड है, कॉम्बैट एक्सपीरियंस है, और उसके बाद क्या है कि ट्रेनिंग में भी पैसा नहीं खर्च करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है ये भी गवर्नमेंट करने को तैयार है, ये भी बड़े।
सबसे ज्यादा स्टिकी पॉइंट एक रहता है अंजना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है वो इमोशनल पॉइंट है, गवर्नमेंट को पक्का सोचेगी पॉजिटिव, वो ये है कि अगर चार साल के अंदर कोई अग्निवीर शहीद हो जाता है लाइन ऑफ ड्यूटी पे, चाहे लाइन ऑफ कंट्रोल पे या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, तो उसको उतना ही सब कुछ मिलना चाहिए जो कि एक रेगुलर सोल्जर को मिलता है। उसकी वजह है, उसकी वजह यह है गोली पहचानती नहीं है कौन रेगुलर है कौन आपका एक प्रकार से रेगुलर सोल्जर, दोनों मरने को तैयार हैं देश के लिए। यह सच्चाई है। कॉन्फिडेंस, ट्रेनिंग, मोटिवेशन फौज का बहुत ज्यादा है और स्पेशली दस साल में जिस प्रकार से आज आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, हथियार आए हैं, तो इसको बदलें किसी तरीके से, ऐसा तरीका निकालें अगर कोई शहीद हो जाता चार साल में तो उसको सब कुछ वही मिले जो कि एक रेगुलर सोल्जर को मिलता है। मुझे लगता है ये सभी सब कह, कहने की कोशिश करेंगे। अब जो पॉइंट आता है,
एक सेकंड मैं आपको टोक रही हूं। खबर ये आ रही है कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, हम आपको बता दें, इन राज्यों की तरफ से घोषणा किया गया है कि वो अब लागू कर रहे हैं स्कीम को, और उस बाबत जो जानकारी है वो हम आपको बताते हैं। अग्निवीर को लेकर यूपी और एमपी में बड़ा ऐलान किया गया है। यूपी पुलिस और पीएसी में अग्निवीरों का कोटा होगा, ये योगी आदित्यनाथ ने कहा है। उत्तर प्रदेश पुलिस हो, पीएसी हो, उसमें उनका कोटा होगा आगे की नौकरी चार साल के बाद के लिए। ऐसे ही एमपी पुलिस में भी, और इसी के साथ मोहन यादव जो वहां के मुख्यमंत्री वो भी ऐलान कर रहे हैं। इससे पहले चाहे वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हो, अन्य मंत्री हो, कहां कहां पर कौन से सेंट्रल फोर्सेस में उनके लिए दस फीसदी का आरक्षण हो रहा है, इन सब का ऐलान किया गया। आइए आपको सुना देते हैं दोनों मुख्यमंत्री क्या कह रहे हैं।
कि अग्निवीर की योजना जैसे आगे बढ़ती है और जब ये अपनी सेवा के बाद वापस आएंगे तो हम उत्तर प्रदेश पुलिस सेवा में, पीएसी में इन नौजवानों को प्राथमिकता के आधार पर समायोजन की एक सुविधा देंगे, वेटेज देंगे। उनके लिए एक निश्चित आरक्षण की सुविधा हम अपनी सेना, अपनी पुलिस में उपलब्ध करवाएंगे। एक ट्रेंड मैन पावर हमें मिलेगा, अनुशासित युवा हमें मिलेगा और इसका लाभ राज्य लेने के लिए पूरी तरह हम लोग प्रतिबद्ध होंगे कि उन ट्रेंड युवाओं को हम आगे बढ़ा सकें।
आज कारगिल दिवस के अवसर पर यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी की भावना के अनुसार निर्णय करती है कि हमारे यहाँ विविध प्रकार की पुलिस और सशस्त्र बलों की भर्ती में अग्निवीर जवानों को आरक्षण का लाभ देगी।